शिबी उशीनार देश का राजा था। एक दिन राजा एक सभा में बैठे थे। उसी समय एक कबूतर उड़ता हुआ आया और एक कपड़े में राजा की गोद में जाकर छिप गया। कबूतर बहुत डरे हुए थे। राजा ने प्यार से उस पर हाथ हिलाया। कुछ देर बाद एक गीदड़ कबूतर के पीछे उड़ता हुआ आया और राजा के सामने बैठ गया। गीदड़ आदमी की तरह बोलने लगा, आप न्यायप्रिय राजा हैं, किसी का भोजन नहीं छीनना चाहिए, यह खाने योग्य है, आपने उसे जाने दिया। कबूतर मेरा भोजन है। raja shivi ने कहा, आप मनुष्य की भाषा बोलते हैं, यह कोई साधारण पक्षी नहीं होना चाहिए। तुम जो भी हो, यह कबूतर मेरे पास आया है, इसीलिए मैं समर्पण नहीं छोड़ सकता। गीदड़ ने कहा, मुझे बहुत भूख लगी है, तुम मेरा खाना क्यों छीन ले रहे हो और मेरी जान ले ले रहे हो? raja shivi ने कहा, तुम कोई भी मांस खाकर अपनी भूख मिटा सकते हो, आपको कबूतर को मारने की जरूरत नहीं है। आप कितना मांस चाहते हैं? गीदड़ ने कहा, राजा, अगर कबूतर मर जाए या कोई और जानवर मर जाए तो मांस मिल जाएगा। अगर सभी जानवर हमारे लोग हैं और आत्मसमर्पण कर चुके हैं तो इस कबूतर को क्यों मारें यदि आप उनमें से किसी को मारना चाहते हैं? मैं एक ताज़ा मांस खाने वाला हूं। मैं अशुद्ध मांस खाने का लालची नहीं हूं। इसके साथ तौलने वाला ताज़ा मांस मेरी भूख को संतुष्ट कर सकता है, चाहे जानवर कोई भी हो। राजा ने सोचा और कहा।